Good morning students, how are you? I hope you are well at home. Students, जैसे कि आप जानते हैं कि हम ज्योग्राफी का फोर्थ चैप्टर जो कर रहे हैं जिसका नेम है मैप, और इस लेसन में जो ना अब तक जो हमने एक वीडियो जो है हमने शेयर की है और आज जो है हम उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए अपना कंसेप्ट क्लियर करेंगे। तो बच्चों लास्ट जो वीडियो थी उसके अंदर हमने मैप के बारे में पढ़ा था और उसके बाद में हमने पढ़ा कि जो मैप है वो कितने टाइप्स के होते हैं। तो उसमें बताया गया था कि मैप जो है ना पॉलिटिकल मैप होता है एक, और सेकंड जो होता है वो फिजिकल मैप, उसके बाद जो है हमने थियोमेटिक मैप के बारे में पढ़ा। तो बच्चों आज जो है हम components, language, features of a map के बारे में पढ़ेंगे कि जो मैप होते हैं उसके कितने कंपोनेंट होते हैं, उसके अंदर जो लैंग्वेज यूज़ की जाती है वो किस टाइप की लैंग्वेज होती है और उसके जो फीचर्स हैं उसके बारे में जो है हम जानेंगे। तो आज का जो वीडियो है वो जो हमारे कंपोनेंट है मैप के उसके बारे में और उसकी जो लैंग्वेज यूज़ की जाती है मैप के अंदर उसके बारे में हम पढ़ेंगे और साथ के साथ जो फीचर्स हैं उसके बारे में भी जो हम जानेंगे। तो सबसे पहले जो है हम कंपोनेंट्स के बारे में जो है हम बात करते हैं, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है उस मैप को जब हम रीड करते हैं। तो यहाँ ये लिखा है how do we read and interpret a map, कि जो हम मैप को जो है वो कैसे जो है हम रीड कर सकते हैं, कैसे जो उसके अंदर जो जानकारी जो होती है उसमें जो इंफॉर्मेशन दी जाती है उसको हम कैसे जो है ना वो पढ़ते हैं, कैसे उसको रीड करते हैं, कैसे उसको समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर अब बात आती है the title. The title of a map tells us what the map represents, that is whatever it represents the administrative unit or landform or climate condition or the distribution of crop or wildlife etcetera. तो बच्चों यहाँ पर ये कहता है कि जो मैप होता है उसके अंदर टाइटल दिया जाता है, उस पर नाम लिखा जाता है कि ये मैप जो है ना वो किस चीज़ का है और उससे हमें जानकारी मिलती है। फॉर एग्जांपल जैसे कि हम किसी लैंड फॉर्म के बारे में बात करें या क्लाइमेट के बारे में बात करें या रेनफॉल के बारे में बात कर रहे हैं तो उसमें ऊपर टाइटल लिखा जाता है सबसे ऊपर, और उसमें बताया जाता है कि ये जो मैप है वो किस पर्पज़ से जो है ना वो बनाया गया है। उसके बाद the direction, an arrow with the letter N is printed on the upper right hand corner of a map. The arrow always point toward the north. This means that the top of the map indicate the north, the bottom indicates the south. The left side point to the west and the right side point to the east. The four direction north, south, east and west are called the cardinal points. तो बच्चों यहाँ पर ये कहता है कि हम जब भी कोई मैप देखेंगे उस मैप के हमेशा राइट साइड हैंड को जो है ना अपर पॉइंट के अंदर एक एरो लगा होता है और उस एरो के साथ जो है ना वो एन लिखा हुआ होता है। उसका मतलब होता है कि ये डायरेक्शन जो है वो नॉर्थ की साइड है। यहाँ इस मैप के अंदर जो है ना वो एरो दिया नहीं गया, वो शायद मिस प्रिंट हो चुका है। अदरवाइज़ यहाँ पर जो है ना एक एरो इस तरह से जो एक है जो वो एरो होता है और यहाँ पर उसके साथ एन लिखा होता है। तो यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है ये कि इस डायरेक्शन के अंदर जो है हमारा जो आती है वो नॉर्थ साइड आते हैं। अब उसके बाद करते हैं हम कि जो इसके बिल्कुल अपोजिट अगर हम देखेंगे तो इस साइड जो वो हो जाएगा अपना साउथ, और इसके बाद इसने कहा है कि राइट हैंड साइड देखेंगे तो यहाँ हो जाएगा हमारा ईस्ट और इस साइड हो जाएगा हमारा वेस्ट। तो इस तरह से जो है हमारे ये कोई भी मैप है उसके डायरेक्शन जो है हम उसमें निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे चारों जो डायरेक्शन वो निकल आती है, north, south, east and west. तो बच्चों ये जो हमारा डायरेक्शन के अंदर होता है, और इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना कि जब भी ये एरो लगा होता है तो इसका मीनिंग यही है कि हम नॉर्थ, ये साइड जो है हम नॉर्थ साइड है। और इसके पीछे रीज़न ये भी है कि इंडिया जो है वो नॉर्थन हेमिस्फेयर में है, तो इसलिए जो ना ये एन रिप्रेजेंट करता है हमें नॉर्थ साइड इस डायरेक्शन के अंदर, इसलिए यहाँ पर जो एन लिखा जाता है। उसके बाद है हमारा next, other than this there are four intermediate direction, they are north east, जिसको हम रिप्रेजेंट कर देंगे एन ई से, south east, south west and north west. तो इस प्रकार जो है ये हम देख सकते हैं कि ये चार जो मेन हमारी डायरेक्शन है, नॉर्थ ईस्ट, साउथ वेस्ट, और इनके इंटरमीडिएट के अंदर भी जो है कुछ डायरेक्शंस होती है जिनको north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट। अदरवाइज इसके साथ भी जो है इनके अंदर और भी जो डायरेक्शन हम निकाल सकते हैं, जैसे नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट भी इसको बोल सकते हैं, इसको हम जो है नॉर्थ ईस्ट ईस्ट बोल सकते हैं इस डायरेक्शन को, इसको हम बोलेंगे ईस्ट साउथ ईस्ट इसको बोल सकते हैं, इसको जो है साउथ साउथ ईस्ट बोलते हैं, इसको जो है साउथ साउथ वेस्ट बोलते हैं। तो इस तरह से जो है ना इसकी हम डायरेक्शन जो है वो निकाल सकते हैं। We can find the direction with the help of the an instrument called magnetic compass. The magnetic needle of the compass always point toward north south direction. तो बच्चों यहाँ पर ये कहता है कि जो कंपास होता है उसके अंदर जो है ना इसी तरह के जो है वो एरर एरो दिया होता है, और उसके अंदर जो है ना सिर्फ दो ही जो डायरेक्शन वो दी जाती है, एक साइड नॉर्थ और एक साइड साउथ, और ये हमेशा जो है ना और इसके अंदर मैग्नेटिक लगी होती है और ये हमेशा नॉर्थ और साउथ को ही जो है रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट है नेक्स्ट है the scale and distance. देखो बच्चों क्या होता है कि जब भी हम कोई मैप देखते हैं तो वो क्या होता है कि जो हमारे जो लैंड फॉर्म होते हैं उसके एक्चुअली जो पोजीशन होती है उसको रिप्रेजेंट जो है वो करता है। और यहाँ क्या होता है कि हम उसका एक प्रिंट निकालते हैं एक स्मॉल साइज़ के अंदर और वो रिप्रेजेंट करता है एक लार्ज स्केल एरिया को। और हम क्या करते हैं कि जैसे ही जो अगर हम कोई मैप बना रहे हैं किसी शहर का तो उसके लिए हम एक छोटा जो है खाका तैयार करते हैं और उसके अंदर क्या होता है कि वो उसको रिप्रेजेंट कर रहा होता है और एक्चुअली के अंदर जो उसके अंदर जो स्केल्स दिए जाते हैं तो वो जो डिस्टेंस बताई जाती है वो जो है रिप्रेजेंट करता है उसे पूरे लार्ज एरिया को। तो उसी के बारे में हम अब हम पढ़ रहे हैं। A map is the representation of a pertain to the earth surface on paper. To represent a big area on paper we use scale. This means that the actual distance on ground is reduced to a much smaller distance that can fit on the valuable sheet or paper of paper. तो बच्चों यहाँ पर ये कहता है कि हम क्या कर रहे होते हैं कि जो मैप बनाते हैं उस मैप के अंदर वो क्या हम शो करते हैं, उसमें एक बिग एरिया को जो है ना वो रिप्रेजेंट करते हैं हम। किसकी सहायता से? उसमें हम स्केल यूज़ करते हैं, उसकी सहायता से जो हम उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं। और एक्चुअली जो स्केल से हम जो मेथड यूज़ करते हैं वो एक्चुअली डिस्टेंस होती है ग्राउंड के अंदर जब हम उसको रिड्यूस करेंगे। तो यहाँ ये कहता है कि जो स्मॉलर डिस्टेंस जो है मैप के ऊपर दिखाया जाता है और जब हम उसको रिड्यूस करेंगे तो वो जो है एक्चुअली जो पोजीशन जो एक्चुअली जो डिस्टेंस है वो रिप्रेजेंट करेगा उस मैप के अंदर। तो यहाँ जो है हम स्केल और डिस्टेंस की हेल्प से जो है ना वो उस मैप को जो है रिप्रेजेंट कर सकते हैं। The ratio between the distance on the map and the corresponding distance on the ground is called the scale of the map. For example, the distance between your school and your home is 10 kilometer. You can represent 10 kilometer distance as 2 centimeter on a map. तो बच्चों यहाँ पर कहता है कि यहाँ जो रिप्रेजेंट किया जाएगा वो एक्चुअली में उसी के जैसे ही होता है। यहाँ पर हमने एग्जांपल लिया है कि आपका घर और स्कूल के बीच में जो है 10 किलोमीटर का डिस्टेंस है, बट जब हमने मैप बनाया है उसके ऊपर हम जो ना ये बात जो है मेंशन करेंगे कि 2 centimetre is equal to 10 kilometre. तो यहाँ पर एक सेंटीमीटर के अंदर जो ना वो 5 जो किलोमीटर जो है उसके अंदर आ जाता है। तो ये चीज़ें उसके अंदर मेंशन की जाती है ताकि जो हम उसको जब रीड करते हैं उस मैप को तो वो चीज़ें हमें ईजिली जो है वो समझ में आ जाए।
The scale of the map is determined on the basis of size of the earth surface being represented on the map. If we know the scale of a map, we can find the actually distance between two places shown on the map. तो बच्चों यहाँ पर यही कह रहा है कि जो स्केल्स की हेल्प से जो हम मैप बनाते हैं उसके अंदर एक्चुअली डिस्टेंस होता है, अ, टू प्लेस के बीच में, वो वहाँ पर रिप्रेजेंट किया जाएगा। फॉर एग्जांपल जैसे अभी आपको बताया गया था कि 2 centimetre is equal to 10 kilometre, तो यहाँ पर जो है मैप के ऊपर तो 2 सेंटीमीटर ही जो है ना वो डिस्टेंस दिखाया जाएगा और उसके हेल्प से जो है हम देख सकते हैं कि उसके अंदर जो है, जो है ना वो मेंशन किया जाता है कि ये चीज़ इतनी सेंटीमीटर अगर हम मैप के ऊपर यूज़ कर रहे हैं तो एक्चुअली जो सरफेस के ऊपर जो है वो इतनी किलोमीटर है। अब हम बात करते हैं कि जो, अ, स्केल बेस के ऊपर जो है अगर हमारे, अ, इसको क्लासीफाई करते हैं तो टू टाइप्स के जो है ना हमारे मैप बनते हैं। एक होता है हमारा स्मॉल स्केल मैप और सेकंड होता है हमारा लार्ज स्केल मैप। इन दोनों में जो है ना क्या डिफरेंस है स्मॉल स्केल मैप के अंदर और लार्ज स्केल मैप के अंदर। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं स्मॉल स्केल मैप। तो so large area like continents और countries on a paper, small scale map is used. For example 4 centimetre on the map can represent 400 kilometre on the ground. Such a map is called a small scale map. तो बच्चों यहाँ पर क्या कहता है कि जो स्मॉल स्केल मैप है ना वो शो करेगा एक लार्ज एरिया को, मतलब नाम स्मॉल स्केल है क्योंकि यहाँ पर जो स्केल के बीच में डिस्टेंस है वो कम है, लेकिन रिप्रेजेंट कर रहा है वो एक लार्ज स्केल को, एक लार्ज चीज़ को। फॉर एग्जांपल जैसे हमने कॉन्टिनेंट या कंट्रीज को जो है ना हम एक पेपर के ऊपर जो है वो ड्रा कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो है हम स्मॉल स्केल मैप उसको यूज़ कर-, करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर कहता है कि 4 सेंटीमीटर जो अगर हमने पेपर के ऊपर यूज़ किया है तो वो वहाँ पर रिप्रेजेंट करेगा 400 kilometre on the ground. तो यहाँ पर कहता है जो सरफेस के ऊपर अगर वो हम 4 सेंटीमीटर का जो निकालेंगे वो 400 किलोमीटर का होगा। तो इसी को जो है ना हम स्मॉल स्केल मैप करते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है एरिया ज़्यादा कवर कर रहा है लेकिन जो स्केल है वो कम यूज हम कर रहे हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे, स्मॉल स्केल मैप। सेकंड है large scale map. When a small area like a town और village is to be represented on a paper. तो कहता है कि यहाँ पर स्मॉल एरिया को हम रिप्रेजेंट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे टाउन है, कोई विलेज है, तो उनको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं पेपर के ऊपर, तो वहाँ हम यूज़ करेंगे we use a large scale map. For example 4 centimetre on the map can also represent 400 metre.
on the ground. Such a map is called a large scale map. देखो बच्चों यहाँ पर क्या होता है कि जो हमने स्मॉल स्केल मैप के अंदर पढ़ा कि वहाँ चार सेंटीमीटर जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है फोर हंड्रेड किलोमीटर को, बट लार्ज स्केल मैप के ऊपर क्या होता है कि यहाँ पर जो चार सेंटीमीटर है वो रिप्रेजेंट करेगा फोर हंड्रेड सेंटीमीटर को, और सॉरी फोर हंड्रेड मीटर को। तो इसको जो है हम बोलेंगे हम लार्ज स्केल मैप। तो इन दोनों के बीच में यही डिफरेंस है कि उसके अंदर जो है स्मॉल स्केल मैप के अंदर स्केल का साइज़ कम होता है, बट एरिया का जो रिप्रेजेंट करेगा वो वो लार्ज होगा, तो उसको जो हम स्मॉल स्केल मैप बोलेंगे। और जो लार्ज स्केल मैप है उसके अंदर क्या होता है, स्केल का जो साइज़ है वो बढ़ जाता है, बट एरिया जो है ना वो कम हो जाता है। तो यहाँ पर यही बात बता रहा है कि four centimetre is equal to four hundred metre, जबकि स्मॉल स्केल मैप के अंदर four centimetre is equal to four hundred kilometre. इन दोनों के अंदर मेजर यही डिफरेंसेस है। More detail are available on large scale map than on small scale map. Next topic है methods of showing scale on a scale on a map. तो बच्चों अब देखते हैं कि जो स्केल है हम कैसे जो है कि उनसे मेथड से जो है हम उसको शो करते हैं। There are different way to showing scale on a map, these are also follows. तो सबसे पहले जो कहता है कि हम स्टेटमेंट मेथड जो है वो यूज़ करते हैं। In the statement method the scale is given in words such as one centimetre ratio three kilometre. It means the map distance of one centimetre is equal to three kilometre distance on the ground. तो बच्चों यहाँ पर ये कहता है कि स्टेटमेंट है, हम डायरेक्ट जो मैप के ऊपर लिख देते हैं कि जो ना एक सेंटीमीटर जो है वो is equal to three kilometre, और जो एक्चुअली के अंदर हम देखेंगे डिस्टेंस देखेंगे तो मैप के ऊपर तो एक सेंटीमीटर का होगा, और जबकि जो ग्राउंड के ऊपर जब सरफेस के ऊपर हम उसको देखेंगे तो वो तीन किलोमीटर का जो है वो डिस्टेंस शो कर रहा होगा। तो यहाँ पर जो डायरेक्ट जो स्टेटमेंट जो है वो लिख दी जाती है, जैसे one centimetre by three kilometre. उसके बाद है numeric fraction method. The numeric fraction method is also called the representative fractions method, जिसको आर एफ जो है वो लिखा जाता है। In this method the map distance and the ground distance are represented through a fractions. The numeric numerator of this fraction represent the map distance and the denominator represents the ground distance. तो बच्चों ये एक जो है ना न्यूरोमिक फंक्शन फ्रैक्शन के द्वारा जो है ना वो रिप्रेजेंट किया जाता है, जिसको जो है हम आर एफ जो है ना वो यूज करते हैं। और उसके अंदर जो है हम क्या करते हैं कि जो मैप के ऊपर जो डिस्टेंस होता है और जो ग्राउंड के ऊपर जो डिस्टेंस होता है उसको रिप्रेजेंट करता है ये, और उसके अंदर हम एक स्केल जैसे ही जो है ना कुछ बनाते हैं, उसी को जो है ना हम आर एफ ए बोलते हैं। जैसे if R F one by one thousand then one is the map distance and uh, 1000 represent the actually distance. The method has universal applications. तो बच्चों यहाँ पर कहता है कि जो आर एफ जो है वो जैसे हम मैप के ऊपर दिखा होता है कि one by one thousand ten thousand, तो यहाँ पर जो है वो एक्चुअली के अंदर क्या होता है कि जो मैप के अंदर जो डिस्टेंस होता है वो वन होता है, जबकि वो रिप्रेजेंट करेगा टेन थाउजेंड को डिस्टेंस को। तो यहाँ पर जो है ना ये एक यूनिवर्सल जो है वो अप्लीकेटेड होते हैं ये, और ये हर एक मैप के ऊपर जब बनाते हैं तो वो एक्चुअली उस पूरे वर्ल्ड के ऊपर किसी भी एरिया में जाएँगे तो वो यही मेथड जो है वो यूज किया जाता है। उसके बाद है लाइनर और graphic scale. In the linear scale method map distance is graphically represented through straight, uh, straight lines. The line is divided into different parts. Each part is called a primary division and each primary division is further divided into secondary division. तो बच्चों यहाँ पर कहता है कि जो लाइनर और जो ग्राफिक स्केल है वो भी जो है इसके ऊपर यूज किए जाते हैं। और उसके अंदर कहता है कि उसको जो लाइन को जो है ना डिफरेंट पार्ट के अंदर जो डिवाइड किया जाता है उसको जो है हम प्राइमरी डिवीजन बोलते हैं और एक को जो है हम सेकेंडरी डिवीजन बोलते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो आर एफ है वो वन रेशियो बाय जो ना टेन लाख जो ना वो यहाँ शो कर रहा है। तो इस पार्ट को जो है हम बोलेंगे ये हमारा जो है प्राइमरी जो है वो <coughs> डिवीज़न है और ये इस वाले पार्ट के अंदर जो है ये सेकेंडरी डिवीज़न है। तो ऐसे भी जो है हम ये एक लाइनर होते हैं सीधी और इसी के द्वारा जो हम डिस्टेंस को जो है वो शो कर सकते हैं कि जो ना ये इतने किलोमीटर है, अगर ये मे बी अगर ये वन इंच है तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है लगभग तीस किलोमीटर एरिए को। तो ऐसे जो ना इस मैप के हेल्प से जो ना इस स्केल की हेल्प से जो है हम मैप के ऊपर जो है डिस्टेंस को हम रीड कर सकते हैं कि मैप जो शो कर रहा है वो कितने डिस्टेंस एरिया को जो है वो शो कर रहा है। उसके बाद जो है हम देखते हैं कन्वेंशनल सिंबल्स। ये टॉपिक जो है हम बच्चों नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। आज के लिए इतने ही। Thank you, have a nice day.